हेलो दोस्तों, तो Prasad gk में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम देखेंगे आपका परीक्षा वाणी भाग दो, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, समय बर्बाद नहीं करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि उत्तरांचल में एक ग्राम सभा की स्थापना की जाती है। ग्राम सभा की स्थापना कौन करता है भैया उत्तराखंड में? वो करती है हमारी राज्य सरकार, ठीक है ना। अब बात आई है राज्य सरकार की, तो देखो आपको और क्या क्या चीज़ें कनेक्ट करनी है ना, इसमें से याद रख लो आप। प्रथम पंचायती चुनाव, ठीक है ना, जो प्रथम आपके पंचायती चुनाव हुए थे वो कब हुए थे? पंचायती चुनाव वो हुए थे सन 2003 में, ठीक है ना। और अगर बात आएगी कि पहली बार जो विधानसभा चुनाव हुए थे, विधानसभा चुनाव विधानसभा चुनाव वो कब हुए थे भैया? वो हुए थे चौदह फरवरी सन 2002 में, ठीक है ना। चौदह फरवरी, यहाँ पे लिख देता हूँ चौदह फरवरी 2002 में, ठीक है। इतना भी आपने याद में रखना। और देखो फिर फिर आ जाते हैं 2008 में। तो मार्च 2008 की बात होती है, 2008 की बात होती है कि जो पंचायतों में महिलाओं का आरक्षण होता है ना, उससे पहले मार्च 2008 से पहले वो होता है आपका 33 प्रतिशत। कितना? 33 प्रतिशत। फिर भैया सरकार सोचती है इसको बढ़ा देना चाहिए, तो सरकार बढ़ा देती है और कितना कर देती है भैया? 50 प्रतिशत कर देती है, ठीक है। तभी आपने याद में रखना है कब? मार्च 2008 में, ठीक है। चलो अब देखते हैं आगे की ओर। तो देखो फिर और हम चलो इसमें और बात कर लेते हैं कि जो उत्तराखंड का अपना जो पंचायती राज अधिनियम है ना, वो खुद का नहीं था पहले। जैसे उत्तराखंड बना आपका, ठीक है, 2000 में बना, तो इनका जो खुद का पंचायती राज अधिनियम है वो नहीं था, ठीक है। तो फिर जो हमारा स्वयं का पंचायती राज अधिनियम आया ना, वो आया सन 2016 में। अगर आप कहोगे सर इससे पहले तो हम क्या यूज़ कर रहे थे, फिर हम यूज़ कर रहे थे भैया उत्तर प्रदेश का पंचायती राज अधिनियम, ठीक है। ऐसा समझ लो हमने उनसे उधार में लिया था, ठीक है। फिर हमने स्वयं का पंचायती राज अधिनियम बनाया सन 2016 में। फिर हमने इसमें संशोधन भी किया भैया सन 2019 में, ठीक है। और हमारी पंचायती राज संरचना कैसी है भैया? त्रिस्तरीय है, ठीक है। सबसे ऊपर आता है आपका जिला पंचायत, फिर आता है आपका क्षेत्र पंचायत, ठीक है, फिर आता है आपका ग्राम पंचायत, ठीक है, ग्राम पंचायत। अगर मैं बात करूं जिला पंचायत की तो इसका अधिकारी याद रख लो, जिला विकास अधिकारी, ठीक है। और अगर मैं बात करूं क्षेत्र पंचायत की तो इसका अधिकारी याद रख लो BDO जिसे आप कहते हो, ठीक है, खंड विकास अधिकारी या ब्लॉक विकास अधिकारी, कुछ भी कह लो, ठीक है। फिर जो ग्राम पंचायत है, ग्राम पंचायत का अधिकारी होता है आपका ग्राम पंचायत विकास अधिकारी यानी VPDO। चलो इतना भी आपने याद में रखना है। अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा जो दूसरा प्रश्न है वह है, राज्य के कितने नगरों में एक नगर निगम है? ठीक है, नगर निगम है वाली बात हो रही है, तो वो है भैया नौ, ठीक है। ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि अभी जो रिसेंटली बना है वो बना है आपका श्रीनगर, ठीक है। चलो इतना भी आपने याद में रखना है। आप देखो नौ कौन कौन से हैं भैया? देहरादून, ठीक है ना, देहरादून हो गया, और हो गया आपका हरिद्वार, हरिद्वार, ठीक है, हल्द्वानी हो गया, और रुद्रपुर हो गया, काशीपुर हो गया, ठीक है, रुड़की हो गया, ऋषिकेश हो गया, ऋषिकेश कोटद्वार हो गया, और आपका श्रीनगर हो गया, ठीक है ना। चलो समझ गए। और जो ये श्रीनगर बना है ना, ये आपके 21 गाँवों को मिलाकर जो भी है वो नगर निगम बना है, ठीक है ना। चलो इतना भी आपने ध्यान में रखना है। और देखो अगर मैं बात करूं आपका, तो भैया चौहत्तरवा संविधान संशोधन हुआ था आपका, ठीक है ना, चौहत्तरवा संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है ना। चलो नगर पालिका के लिए। और देखो अगर मैं बात करूँ ना आपके नगर पालिका की, तो देखो जो नगर पालिका है ना, नगर पालिका सबसे ऊपर स्तर में जो है वो शासन करती है, ठीक है ना, उसी को नगर निगम कहा जाता है, ठीक है। चलो उसी को क्या कहा जाता है भैया, नगर निगम कहा जाता है। देखो यदि जो क्षेत्र की अगर जनसंख्या आबादी ज़्यादा है तो वहाँ पे हम कहेंगे वो नगर निगम है, ठीक है, नगर निगम है अगर आबादी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगर इससे छोटा है तो हम कहेंगे भैया यहाँ पर क्या है, नगर परिषद है, ठीक है ना, नगर पालिका परिषद है, मतलब नगर पालिका परिषद है यहाँ पे, ठीक है। फिर अगर इससे भी ज़्यादा कम जनसंख्या है तो हम कहेंगे भैया यहाँ पे क्या है, नगर पंचायत है, नगर पंचायत है, ठीक है, समझ गए। इसीलिए जो है उत्तराखंड में नौ ही जो है क्षेत्रों में आपको मिलेगा नगर निगम की सुविधा, ठीक है। हम जनसंख्या को देखते हैं, ठीक है ना। और नगर पंचायत क्या होता है भैया, नगर पंचायत वो होते हैं जो मतलब ऐसा गांव जो नगर क्षेत्र में बदल रहा होता है, ठीक है ना। मतलब पहले बहुत छोटा सा गांव होगा, फिर एक बदल रहा होगा यार, उसमें थोड़ा सा डेवलपमेंट हो रहा होगा, ठीक है, तो उसको हम रख देते हैं नगर पंचायत में, ठीक है। कभी इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। चलो फिर आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा जो तीसरा प्रश्न है वह है कि उत्तरांचल के किसी नगर निगम का नगर प्रमुख, ठीक है, तो वो चुना किससे जाएगा। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा ना वह होगा ऑप्शन नंबर डी, सभासदों द्वारा निर्वाचित किया जाता है, ठीक है ना। चलो अब देखो मैं आपको बता देता हूँ कैसे। तो देखो क्या होता है ना, जो नगर पालिका क्षेत्र है ना उसको वार्डों में विभाजित कर दिया जाता है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नगर पालिका, ठीक है, नगर पालिका लिख देता हूँ। अब हमने कर दिया भैया इस नगर पालिका को वार्डों में विभाजित कर दिया, ऐसे करके वार्ड लिख देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे भी हमने वार्ड में विभाजित कर दिया, यहाँ पे भी हमने वार्ड में विभाजित कर दिया, ठीक है। अब इन वार्डों के जो प्रतिनिधि होते हैं उनका चुनाव होता है फिर भैया प्रत्यक्ष तरीके से, प्रत्यक्ष तरीके से उनका चुनाव होता है, यानी चयनित होते हैं वो लोग, ठीक है ना, यानी जनता उनको चुनेगी, ठीक है, वार्डों से। अब जो भी वो वार्डों के चयनित चयनित मतलब प्रतिनिधि होंगे, यानी उनको हम क्या कहेंगे, उनको हम कहेंगे सभासद, ठीक है, सभासद कह लो या पार्षद कह लो, ठीक है, उनको हम कहेंगे सभासद या पार्षद कहेंगे, ठीक है, पार्षद बोलेंगे, ठीक है। अब देखो फिर क्या होता है, जो नगर पालिका के सभी ये जो कलर चेंज कर लेते हैं, रुको फिर मैं आपको बताता हूँ। फिर ये जो सभी वार्ड मेंबर है ना, ये क्या करेंगे, सभी वार्डों के जो सभासद है ना, ये अपनी भैया एक सहमति बनाएंगे कि हम किसे बनाएं जो है वो नगर प्रमुख, और नगर प्रमुख को बोला जाता है महापौर, ठीक है ना, महापौर भी बोला जाता है। हम किसे बनाए, अब इन्होंने बना दिया तो अब ये नगर प्रमुख को महापौर कहेंगे या मेयर कह देंगे, ठीक है ना, इसका चुनाव करते हैं, ठीक है। और जो महापौर का चुनाव होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। अप्रत्यक्ष रूप से मतलब इसमें जनता शामिल नहीं होती है, क्योंकि जनता तो इन वार्ड मेंबरों को चुनती है ना, फिर ये वार्ड मेंबर करते हैं महापौर का चयन, ठीक है ना, अपनी सम्मति के अनुसार, ठीक है, समझ गए, अप्रत्यक्ष रूप से होता है। तो देखो अगर मैं बात करूँ ना, चुनाव जो नगर निगम का होता है उसमें क्या क्या चाहिए, आप कैसे उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, तो कर सकते हो भैया आपकी उम्र होनी चाहिए इक्कीस साल, अगर आपको भी बनना है तो, ठीक है, इक्कीस साल हो चुकी होनी चाहिए, ठीक है ना, कम नहीं होनी चाहिए, इक्कीस साल पूरी हो जानी चाहिए, ठीक है। और उसका नाम जो है वो वार्ड की जो निर्वाचन नामावली होती है उसमें होना चाहिए, ठीक है ना। और वह किसी भी नगर निगम का भैया कर्मचारी नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है, तभी आप जो है चुनाव लड़ सकते हैं नगर निगम का, ठीक है। चलो इतना भी आपने ध्यान में रखना है। अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा देखो अगला प्रश्न यानी जो चौथा प्रश्न है वो हमसे क्या कह रहा है भैया, चौथा प्रश्न हमसे कह रहा है कि उत्तरांचल राज्य की स्थायी राजधानी के लिए स्थान चयन हेतु राज्य सरकार द्वारा बनाया गया आयोग है, ठीक है। उत्तरांचल की जो राजधानी के लिए स्थान का चयन करने के लिए एक आयोग बनाया गया था, वो था आपका दीक्षित आयोग, ठीक है ना। दीक्षित आयोग बैठा था आपका ग्यारह जनवरी दो हज़ार एक में इसका जो था गठन किया गया, ठीक है ना, गठन किया गया था। एक सदस्यीय आयोगी था ये आपका, वीरेंद्र दीक्षित जी थे उसमें, ठीक है ना। तो इन्होंने जो है दो हज़ार आठ में अपनी रिपोर्ट भी सौंपी थी, ठीक है ना। दो हज़ार आठ में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, काफ़ी बड़ी रिपोर्ट थी, अस्सी पेजों की रिपोर्ट थी, ठीक है। अभी भी सरकार इस रिपोर्ट के बारे में सोच ही रही है, ठीक है, अब क्या ही कहूँ। चलो अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा जो पांचवा प्रश्न है ना वह है उत्तरांचल राज्य के गठन की तिथि है, ठीक है भैया। ये तो काफ़ी आसान प्रश्न है, कब है भैया? नौ नवंबर दो हज़ार को, ठीक है। चलो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा, नौ ग्यारह दो हज़ार। चलो अब बढ़ते हैं हमारे छठे प्रश्न की ओर। तो छठा प्रश्न है, उत्तरांचल राज्य में महिलाओं के लिए सभी श्रेणी की सेवाओं में कितने प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण का प्रावधान किया गया है? एक तो होता है आपका क्षैतिज आरक्षण, एक होता है आपका वर्टिकल आरक्षण, ठीक है। तो देखो जो क्षैतिज आरक्षण दिया जाता है महिलाओं को, वो दिया जाता है आपका तीस प्रतिशत। कितना भैया? तीस प्रतिशत। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कर लो आप क्षैतिज आरक्षण, ठीक है ना, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ क्षैतिज आरक्षण, ठीक है, और यहाँ पे वर्टिकल लिख लो, चलो वर्टिकल। तो देखो अगर मैं बात करूँ उत्तराखंड की महिलाओं को, यहाँ पे महिला एम लिख दे रहा हूँ, समझ जाना, महिलाओं को दिया जाता है तीस प्रतिशत, ठीक है ना, तीस प्रतिशत दिया जाता है। और जो भूतपूर्व सैनिक होते हैं, ठीक है, भूतपूर्व सैनिक यहाँ पे भी लिख लो, ठीक है, भूतपूर्व सैनिक होते हैं उन्हें पाँच प्रतिशत दिया जाता है आरक्षण, ठीक है। और जो दिव्यांग लोग होते हैं, ठीक है ना, एच लिख लो, ठीक है, और दिव्यांग लोग होते हैं उनको दिया जाता है भैया चार प्रतिशत, ठीक है। और जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होते हैं उन्हें कितना दिया जाता है? उन्हें दिया जाता है भैया टू प्रतिशत, यानी दो प्रतिशत, ठीक है। फिर और जो उत्तराखंड के जो अनाथ बच्चे हैं उन्हें कितना दिया जाता है? पाँच प्रतिशत। इतना भी आपने याद में रखना है। अब वर्टिकल के बारे में भी हम बात कर लेते हैं, ठीक है ना। तो देखो एससी को दिया जाता है कितना भैया? प्रतिशत, ठीक है। और ओबीसी को दिया जाता है कितना? चौदह प्रतिशत, ठीक है। और जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है यानी ईडब्ल्यूएस, ठीक है, उन्हें दिया उन्हें दिया जाता है टेन प्रतिशत, ठीक है। और एसटी को कितना दिया जाता है भैया? चार प्रतिशत, ठीक है। तो ये तो रहा आपकी, हमने बात कर ली आरक्षण की। तो अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। चलो तो अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तरांचल विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। आप सभी को पता है, ठीक है, भारत की बात करूं या मैं उत्तराखंड की बात करूं या अलग-अलग राज्यों की बात करूं तो एक सदस्य आपको मिलेगा एंग्लो इंडियन समुदाय से, ठीक है। अभी उत्तराखंड की बात कर रहे हैं तो अभी उत्तराखंड में ही चलेंगे हम, ठीक है। एंग्लो इंडियन समुदाय से हमें एक व्यक्ति देखने को मिलता ही मिलता है भैया, ठीक है ना। अब एंग्लो इंडियन कौन होते हैं? जो ऐसा व्यक्ति, जो ऐसा व्यक्ति ना जो भारत में रहता हो, ठीक है, जो जिसका पिता या कोई भी पूर्वज या तो यूरोपियन हो कह लो या तो ब्रिटिश हो, ठीक है, या तो ब्रिटिशर हो, ठीक है। चलो उसी को हम कहेंगे एंग्लो इंडियन समुदाय से है भैया ये, ठीक है ना, इनके पूर्वज अंग्रेज लोग थे, ऐसा ही हम कह देंगे, ठीक है। तो हमारा जो अगला प्रश्न है यानी जो आठवां प्रश्न है वह है कि उत्तराखंड उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? आप सभी को पता है कहाँ है भैया? नैनीताल में स्थित है, ठीक है ना। काफ़ी अच्छी जगह है, कभी जाना आप भी घूमने, ठीक है। तो देखो ये स्थित है और अनु संविधान के अनु, अनुच्छेद मतलब 214, ये भी याद रख लो भैया, ठीक है ना। अनुच्छेद 214 के तहत राज्य के लिए भैया एक उच्च न्यायालय होगा, ठीक है, ऐसा बोला गया है। किसमें? अनुच्छेद 214 में, मतलब ऐसा प्रावधान है, ठीक है ना। तो देखो भैया हमारा जो उत्तराखंड बना, ठीक है ना, तो नौ नवंबर, नौ नवंबर, ठीक है, नौ नवंबर सन 2000 को यहाँ पर ना जो उच्च न्यायालय बना ये बीसवा था, इतना भी आपने याद में रखना है, ये बीसवा उच्च न्यायालय था, मतलब बीसवें उच्च न्यायालय के रूप में भैया नैनीताल उच्च न्यायालय की स्थापना हो जाती है, ठीक है ना। और इसमें जो प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, प्रथम मुख्य न्यायाधीश की अगर मैं बात करूं तो वो थे अशोक अभयंकर देसाई जी, ठीक है ना। आप ए ए देसाई भी कहते होगे, ठीक है ना, शॉर्ट में। चलो सही है। फिर अब देखो भारत में टोटल जो है ना पच्चीस उच्च न्यायालय हैं। कितने हैं भैया? पच्चीस उच्च न्यायालय हैं, इतना आपने ध्यान में रखना है। कितने? यहाँ पे लिख दे रहा हूँ बड़े अक्षरों में, पच्चीस उच्च न्यायालय हैं। और जो पच्चीसवां बना है वो रिसेंटली में बना है। पच्चीसवां कौन सा था भैया? आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट, ठीक है, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट, ठीक है। और चलो और एक और चीज़ याद रख लो, मेरे को याद आ रहा है कि जो कलकत्ता उच्च न्यायालय है वो भैया क्या है, भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है, उन्नीस सौ अठारह सौ बासठ में बना था। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कलकत्ता, कलकत्ता उच्च न्यायालय बना था आपका उन अठारह सौ बासठ में, ठीक है, अठारह सौ बासठ में बना था। चलो इसकी स्थापना हुई थी मतलब। और जो आपसे पूछा जाएगा जो उत्तराखंड का हाई कोर्ट है इसका डिज़ाइन किसने तैयार किया था, तो इसका जो डिज़ाइन किया था वो फेडरिक था, एक फेडरिक फेडरिक विलियम स्टीवन नाम था उनका, ठीक है। कहा जाता है इन्होंने ही इसका जो है डिज़ाइन तैयार किया था। चलो अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो देखो हमारा जो अगला प्रश्न है यानी नवा प्रश्न, हमसे जो नवा प्रश्न कह रहा है वह कह रहा है कि भैया राज्य उच्च न्यायालय में अध्यक्ष सहित न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी होती है? वो होती है आपकी ग्यारह, ठीक है। आपको याद में रखना है ग्यारह संख्या होती है हमारी, ठीक है। तो अब दसवें प्रश्न देखते हैं फिर। तो हमारा दसवां प्रश्न है निम्न में से निम्न में से कौन गढ़वाल मंडल में नहीं है? तो आप सभी को पता है भैया गढ़वाल मंडल में नहीं है तो भैया बागेश्वर कहाँ है? बागेश्वर तो आपका कुमाऊं मंडल में है, ठीक है ना। तो ये बन गया, यहाँ पे आप ऐसे ऐसे कर लो, तो मैं ऐसे कर दे रहा हूँ, यहाँ पे कर लो कुमाऊं, यहाँ पे कर लो भैया गढ़वाल, ठीक है ना। तो गढ़वाल मंडल में आते हैं आपके उत्तरकाशी, ठीक है, देहरादून, टिहरी, रुद्रप्रयाग और चमोली, ठीक है, और चमोली, हरिद्वार, पौड़ी, ठीक है ना। ये हो गए आपके कुल सात जिले, ठीक है। और कुमाऊं में आते हैं आपके छः, यानी पिथौरागढ़, बागेश्वर, अल्मोड़ा, नैनीताल, चंपावत, उधम सिंह नगर, ठीक है, इसमें आते हैं आपके छः। समझ गए? चलो फिर वीडियो को करते हैं यहीं पर समाप्त। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा बहुत भी ज्ञान प्राप्त हुआ होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट करेंगे। इसी आशा के साथ हम करते हैं वीडियो को यहीं पर समाप्त। चलिए धन्यवाद।